आज हम बनाएंगे Kolkata style egg rolls. तो इसका सबसे मेन एलिमेंट होता है इसका डो। डो बनाने के लिए हम यहाँ maida लेंगे, इसमें डालेंगे नमक, चीनी, मोइन के लिए देसी घी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। गुनगुना पानी डाल के इसका हम एक सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। ध्यान रखिए, आटे को हमें अच्छे से नीड करना है। इसे हम अब एक गीले कपड़े से ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद इसे एक और बार नीड करेंगे। और कुछ इस तरह से लंबा करके इनके पेड़े निकाल लेंगे। अब एक पेड़ा लेंगे, इसे एकदम पतला बेल लेंगे। इसके ऊपर ऑयल स्प्रेड करेंगे। थोड़ा सूखा maida डालेंगे और फैन के शेप में इसे कुछ इस तरह से रोल कर लेंगे। अब इसे गोल गोल घुमा के इसका एक पेड़ा बना लेंगे और 10 मिनट के लिए कपड़े से ढक के वापस से रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद इसे हम बेल लेंगे और पैन में दोनों साइड से ऑयल लगा के सेक लेंगे। अब यहाँ हम दो अंडों को नमक डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। ये एग का मिक्सचर हम अपने पराठे के ऊपर डाल देंगे। अलट पलट के इसे अच्छे से सेक लेंगे। Kolkata style egg roll की stuffing बहुत ही सिंपल होती है। Stuffing बनाने के लिए हम यहाँ लेंगे प्याज, जिन्हें मैंने ऐसे लंबा लंबा काट लिया है। अब यहाँ हम डालेंगे खीरा, थोड़ी हरी मिर्च डालेंगे, नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये तैयार है। अब यहाँ हम रोल की असेंबली करेंगे। तो पराठे के ऊपर जो हमने stuffing बनाई थी वो रखेंगे। इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाले का पाउडर और टमाटो केचप। इसे अब रोल कर देंगे और हमारा Kolkata style egg roll बनके तैयार है। इसे घर में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं मिलूंगा आपसे बहुत ही जल्द एक नई रेसिपी के साथ।